अपने बच्चपन का बदला लेने के लिए एक लड़की अपने फ्रेंड के पास पोश्च थी है उसका पुरा घर बरबात करने के लिए अलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी पॉईजन आईवी दे नियूस एडिक्शन इन 1993 की एक थ्रिलर मूवी है यह पॉईजन आईवी मूवी सीरीज का थर्ड पार्ट है पर इसकी स्टोरी अन्रिलेटेड है आप डिरेक्ली इस मूवी को देख सकते हो पर अगर आपको फर्स टू पार्ट्स देखने है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है जहां से आप देख सकते हो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजे इसे चैनल को सपोर्ट मिलता है और बिना किसी दरीके इस एक्स्पलेशन को स्टार्ट करते है मूवी स् इसे मेड अपना काम कर रही थी यही घर में और एक सर्वंट भी काम करता था इस सर्वंट और मेड में इन दोनों में रिलेशन्शिप हो गई थी घर की ओनर की वाइफ गार्डन में काम कर रही थी तो इसी मौके का फायदा उठा कर मेड और सर्वंट इस दोनों तुम हमारे बारे में तुम्हारी वाइफ को नहीं बताते मैं और कर भी क्या सकती थी इसका मतलब है आईवान और मेड इन दोनों में अफेर है यह सा बात यह आईवान की वाइफ ने सुन ली उसे गुस्सा आ गया और इस मेड को उसकी डॉटर्टर के साथ घर से बाहर निका आपको पता चलेगा हम देखते हैं कि अब बहुत सालों बाद वाइलेट जॉइस से मिलने के लिए आई जॉइ यह आईवान की बेटी है बचपन में एक दूसरी की अच्छी फ्रेंड्स हुआ करती थी जॉइ जब वाइलेट से मिली तो बहुत खुश थी जॉइ की मदर की भी अपडेट हो चुकी है रात में फिर जॉइ वाइलेट और आईवान ये सब डिनर कर रहे थे आईवान वाइलेट से पोचता है कि तुम यहां क्या कर रही हो वाइलेट कहती है कि यहां की कॉलेज में उसकी एंडमिशन हुई है यह होस्टेल वगरा देखकर उसी में रह दॉस्त करने वाली है यह जुनकर जॉइक कहती है तुम हमारे साथ रह सकती हो हमारे पास पैर रूम है आईवान को यह बात पसंद नहीं जो यहां क्या रही हो वह रूम तुमारी मदर का है जुआ कहती है कि वाइलेट मेरी बचपन की फ्रेंड है उसके आने से उसे लेंग आउट कर रही थी जो एक अच्छी टेनिस प्लेयर है तो उसके सारी ट्रॉफिस जगिराओ देखती है इसी रूम में जोई के बॉइफ्रेंड का भी फोटो था तो इसके बारे में आईवी ने उससे पुछा जोई कहती है कि अपने बॉइफ्रेंड के साथ एक सीरियो उन्होंने कभी मुवान ही नहीं किया अभी अभी उनको एक लेडी पसन आई है पर अभी तक उन्होंने उसे डेट पर नहीं पूछा अगली दिन जब जोई अपने प्रैक्टिस पर चली गए तो आयलेड उसकी सब चीज़े देखने लग जाती है उससे एक हिटन बैग मिल जिसमें वो देखने वाली थी तब वहां की मेड आ गई रात में जोई का बॉइफ्रेंड उसे मिलने के लिए आया हुआ था गर में सब लोग फिर डिनर करते हैं बॉइफ्रेंड का नाम है माइकल और आज कल बहुत मेहनत ले रहा है उसके ग्रेट सब कुछ बहुत ही इस पर उसका मज़ा कुड़ाते हैं वायलेट को गुस्सा आ गया उन्हें कुछ बोलकर वहां से चली जाती है वो घर आकर ड्रेस अफ होते हुए हम देख सकते है वायलेट एक्चुल में कॉल गल है उसे कॉल आया था जाकर जब वो वापस आये तो जोई और माइकल ये नीचे आ जाता है माइकल जब नीचे आया तो आईवी नीचे ही उसका वेट कर रही थी आईवी का ड्रेस उसे बहुत अजीब लगता है वो उससे बुछता है कि तुम कहा काम करती हो वो प्लेस का नाम बताती है वो उससे बुछती है या तुम्हें वहां की चीज़े ट्र पाई नहीं होती है, शायद मेरी मदर भी वैसे ही थी, इसलिए वो फ्रस्टेटेट रहा करते थी, वाइलेट कहती है कि मैं 14 एर्स की थी, तब एक लड़की के साथ इंटिमेट हो गई थी, स्कूल में उसे सब लोग बहुत ही गलत चीज़े बोलते थे, तो इसी वज़े से उ जो चीज़े तुमारी नहीं, इसे तुमें टश नहीं करना चाहिए, वाइलेट उसे बीच बुला कर वहाँ से चली गई, आईवान अपनी रूम की खिटके से देख रहे थे, वाइलेट ने नोटिस किया, निवड होकर स्विमिंग पूल में स्विम करने लगती है, ये सब देखकर वो अनकमफर्टेबल हो गया, जोई का बहुत ही इंपोर्टन टेनिस का मैच अब पास आ चुका है, तो इसलिए अपनी फ्रेंड के साथ वो दिनराज प्रैक्टिस करने वाली थी, घर के पास ही उन्होंने कोट भी बनवाय हुआ था, थोड़ी देर में जोई की फ इसलिए तो बहुत ही डर गया, क्योंकि अगर जोई के फादर आइवान को पता जल गया, तो बहुत ही गुसा हो जाएंगे, उसने वायलेट से हेल्प की और आइवान से चुपाते हुए, उसे उपर वो लेकर गया, इसके बाद माइकल और वायलेट बात करते हैं, माइकल क यह सब सुनकर बहुत शौक लगा, माइकल ने रियलाइज किया, कि वो वायलेट के साथ इंटिमेट हुआ था, वो वायलेट को उससे दूर रहने के लिए कहकर वहाँ से चला जाता है, रात में जब आइवान काम कर रहा था, तो उसके पास वायलेट आती है, वो उससे पू चुकी थी, जोई की ड्रंक फ्रेंड को वायलेट अपने रूम में लेकर आये हुई थी, वायलेट न्यूड होके, उसके साथ सोके, यानि कि जोई के फ्रेंड को लगे कि उसके साथ इंटिमेट हुई है, जब फ्रेंड को होश आया, तो उसने रियलाइज किया, कि सब वो गुसा थी तो इसी वज़े से जोई किया वो टेनिस पार्टनर भी नहीं रहेगी कल रात के लिए माइकल को जोई से सौरी कहना था तो नीचे वेट कर रहा था आईवी उसके सामने निवड होकर स्विमिंग करती है वापस आकर आईवी ने माइकल को ड्रग्स दिया माइकल इसके लिए मना करता है वाइलेट उसे गहती है जोई को लेकर तुमने बहुत सारे प्रामिस older यह तकि वो दो तोड़ने विड़नें बनाये जाते वो इसके सामने निवड होग और फिर दोद्र certified हो आएन्टी मेंट हो जाते माइकल कहता है इस चीज के बारे में किस को भी पता नहीं चलना चाहिए अगली सुबह जोई बहुत ही हैंग ओवर थी उसके फादर उसके पास आए गहते हैं मुझे माइकल के ड्रग्स मिले वह अभी भी सुद्रा नहीं है तुम्हें जल से जल उससे ब्रेक अप कर लेना चाहिए यह सुनकर जोई को भी बुरा लग थोड़ी दिर में माइकल फिर से जोई से मिलने के लिए आया वाइलेट दर्वाज़ खोलती है उसने कहा कि तुम मेरी फिलिंग्स हार्ट कर रहे हो हमारे बीज जो भी हुआ इसके बाद तुम मुझे इग्नोर कैसे कर सकते हो उससे ब्लैक मेल कर रहे थी माइकल कहता है कि तुम ने उसे हमारे बारे में बता दिया वाइलेट कहती है कि तुमारे ड्रक्स आयवान को मिल गए थे वाइलेट ने उसे अंदर भी नहीं आने दिया इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि आयवान के आज डेट थी जिसे वो पसंद करता था उसे डेट के लिए उसने फाइनली पूछ लिया, वो सही से रेडी होकर घर से निकल गया, तभी घर के फोन पर एक कॉल आता है, एक कॉल मेट के सामने ही आईवी ने उठाया ये उसी लेडी का कॉल था, जिसके साथ आईवान डेट पर जा रहा था इस लेडी ने कॉल पर आईवान को अलग लोकेशन पर आने का मैसेज दिया ये मैसेज आईवी उसे देती ही नहीं एक दो घंडे के बाद आईवान वेट करकर घर आ जाता है आईवी रेडी होकर उसका वेट ही कर रही थे आईवान ड्रिंक कर रहा था, तो उसके पास होआके, वो उसे बोचता है वो उसे बोचता है कि तुम इतनी dress up क्यों हो, वो गैती है कि आज मेरा party करने का mood है थोड़ा सा उसे dance करना है थोड़ा सा हसना है, उसने आईवान से बोचा, क्या तुम मेरे साथ dance करोगे आईवान भी इसके लिए मान जाता है डांस करते करते हो एक दूसरे को टच करने लग गए यह इंटिमेट हो ही जाते है तब ही घर की मेड वहागी उसे पता चल गया कि इनकी बीच में चल कह रहा था आईवान भी रियलाइस करता है यह सब वो गलत कर रहा था वो उपर अपने रूम में गया तो आईवान भी थोटी दिर में उसके पास आई आईवान भी उसके सामने निउड हो गई थी तो अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाया उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है नेक्स डे जॉई जब टूर्नामेंट पर जा रहे थी तो माइकल उसका बाहरी वेट कर रहा था उससे कहता है मुझे तुमसे बात करनी है जॉई ने कहा कि टूर्नामेंट के बाद हम बात करेंगे नेक्स उबा आईवन जिसके साथ डेट पर जाने वाला था उसने फिर से घर पर मैसेज दिया इस बार कॉल मेड ने उठाया था उसे सब कुछ चीज़े पता चल गई यह वाइलेट ने नोटिस किया यही किया ही उसने उसका मर्डर कर दिया नेकसिन में हम देखते हैं यह माइकल वाइलेट से बात करता है वो हैता है मुझे तुम्हारी फैमिली हिस्ट्री के वारे में सब कुछ पता है तुम सब कुछ यह जान बुछ कर कर रही हो अब मैं जोई से मिलूँगा उसके और वाइलेट की बीच में जो हुआ यह भी honestly बताने वाला है वाइलेट कहे थी कि जोई तुम से नहीं मिलने वाली उसने मुझे से कहा था कि अपने फ्रेंड के साथ बाहर जाने वाली है माइकल फिर जोई को confront करने के लिए घर पहुँच आता है वहाँ पर जोई नहीं थी तो पीचे से वाइलेट ने उस पर हमला कर दिया वो उसके उसने हाथ बान दिये थे जब माइकल को होश आया तो देखता है कि वाइलेट के पास ड्रग्स है यह ड्रग्स सिरिंज में डाल कर उसे वो ओर्डोस कर देती है इस जो उसकी डेथ हो गई माइकल औरेडी एक ड्रग एडिट था तो किसी को शक भी नहीं जाएगा जोई अपनी टुनामेंट से जब वापस आई तो बहुत ही सैड थे क्यों क्यों हार चुकी है उसका माइकल वेट करने वाला था पर माइकल भी नहीं है तो उसे बुरा लगता है वाइलेट उसके पास आई कहती है कि हम दोनों के लिए वर्ल्ड एकी दरीगे का है हमें सब लोग हट करते है कभी-कभी मुझे लगता है इस सब जीसे फेड हो जानी चाहिए जोई ने नोटिस किया कि उसकी मदर की एरिंग्स ये वाइलेट ने पहने हुए है वो उस पर घुसा आऊगे वह एती है कि अब टाइम आ चुका है तुम्हें इस घर से चले जाना चाहिए वाइलेट अपने रूम में आकर उसके डॉल से कहती है कि मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी थे वो आईवान को सिर्फ अपने लिए बाना चाहती थे आईवान कहता है ये मुझे से गलती हो गई थे मुझे तुम्हारा एडवांडेज नहीं लेना चाहिए था वाइलेट कहती है पर हमारे बीच अल्रेडी सब कुछ हो चुका है उसके पास आकर उसे किस कर लेती है जोई को माईकल का कही भी अथा पता मिल नहीं रहा था उसने उसके घर पर कॉल किया तो पदा चला ये माईकल का मर्डर हो चुका है वो डिस्टाब होकर अपने फादर से बात करने के लिए आई तो उसने देखा कि Violet और उसके फादर ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे वो घुसे में वहाँ से चली कि आईवान को बहुत बुरा लगा Violet से यहते हैं कि अभी क्या भी घर से निकल जाओ Violet कहती है कि तुमने मेरी मदर को घर से पहार निकाल दिया था तुम फेसे वही चीज मेरे साथ नहीं कर सकते है मैं होने नहीं दूंगी जो भी सब हुआ इस वज़े से आईवान को टेंशन हो गई थे उसे हार्ट अटेक आने लग गया वो एम्बूलन्स को कॉल कर रहा था पर घर की सब लाइन्स Violet ने कट कर दिया उसकी गाड़ी में एक इमर्जनसी फोन था पर वो भी Violet ने बरबात कर दिया है वो गाड़ी स्टार्ट करने वाला था और Violet पीछे से साइलेंसर बन कर देती है गाड़ी आके नहीं जा पाती है अंदर यांदर धुआ पढ़ने लग जाता है और इसी वज़े से आईवान की डेत हो गई थोड़ी दिर में जोई घर पर वापस आए तो सब कुछ अंधेरा था वो घर का फ्यूज देखने के लिए गई तो डारेक्ली गायब था यही फ्यूज वो क्लॉजेट में चेक कर रही थे तभी उसे मेड की डेट बॉड़ी मिली वो बहुत डर गए वहाँ से भागने लग गए तभी आईवी ने उसे रोक लिया रोज उसे पुछती है कि मेरे फातर कहा है आईवी ने कहा कि वो बहुत दूर चले गई है हम दोनों भी वही जाएंगे इसे पहले तुम ड्रेस सब हो जाओ जोई डर गई थी तुसे जबरदस्ती ड्रेस पहनना ही पड़ता है वाइलेट फिर रोज कोई जगा पर बिठाती है और वहाँ पर डॉल भी रखी हुई थी वो जोई से गहती है कि अब तुमें चाय पीनी है चाय पीने के बाद तुमारी सब कुछ प्रॉलम्स मीट जाएगी इसमें पॉईजन था ये पिला कर उसे मार कर वो खोड सुसाइड करने वाली थी जोई ने जल्दी से एक चेर वाइलेट के सर पर मारी वो भागने के कोशिश कर रही थी वाइलेट ने उसे रोक लिया उपर के सीडियो से जोई उसे धक्का दे देती है वाइलेट को सरपल चोट आई और इसी वज़े से उसकी डेथ हो गई बच्पन में वाइलेट की मदर और आईवान का अफेर था आईवान की वाइफ को जब पता चला तो उसे ज़र से बाहर निकाल दिया इन सब के लिए वाइलेट को बदला लेना था जोई को लगा कि वाइलेट उसकी एक अच्छी फ्रेंड है तो इसी वज़े से घर में उसे रहने के लिए दिया और वाइलेट ने जोई का एक घर बरबात कर दिया इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है गर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया